Welcome to my channel, Sequence Study. आज़ जम करेंगे वो है, The Pride of Thames, Classroom Assignment 4, Class 11th, BBC. So, let's start. I was one of a party. Who hired an up river boat one summer for a few days trip? So, I was one of a party. Party का मतलब है, यहाँ पर के कुछ लोग है, उन में से मैं एक था. Who hired, जिन्होंने hire की किराई पर लीग क्या? An up river boat. Up river boat मतलब जो की Thames की जहाँ से origin हो रहा है, वहाँ पर जाती थी. One summer for a few days trip. एक summer गर्मी उन में, केसले for a few days trip, थोड़ दिन की ट्रिप के लिए. We had none of us ever seen the hired up river boat before. हमने किसी ने भी आज सके, ऐसी hired up boat किसी ने भी नहीं देखी थी हमारे में से, कैसी होगी before and we did not know what it was when we did see it. और जा हमने देखा, तो तम हमें पता चल चला की वो कैसी होती है. We had written for a boat. हमने एक boat के लिए लिखा था, a double sculling skip. कैसी होने चीज़, double sculling मतला, दोनों तरफ जाने वाली. And when we went down with our bags to the yard, और जहां bags रेकर अपने, मतला, जहां से boat मिलने थी हमें yard पर पहुंचे, and gave our names, the man said, और अपने नाम बताए, Oh yes, you are the party that wrote for a double sculling skip. तो वो कहता है कि हाँ, जहां अच्छा, तुम लोगों, जिन्होंने double sculling skip मतला, बोर्ड मंगाई है, It's all right, ठीक है, Jim fetch round the pride of the themes. तो वो कहता है कि Jim अपना वहां पर कोई लड़का है, उसको कहता है कि जाओ लेकर आओ, the pride of the themes, the pride of the themes जहां, बोर्ड का नाम रखा है. The boy went and reappeared five minutes afterwards, अब लड़का जो है, गायबो जाता है, और पांच मिनट के बाद आता है. Struggling with an anti-diluvian chunk of wood, anti-diluvian chunk of wood का मतला है, एक ऐसे लकडी के तुकडी के साथ आता है, जो ऐसे लगता है, जैसे बहुत दी पुराना है, that looked as though it had been recently dug out of somewhere, ऐसे लगा कि जैसे कहीं से खोद के निकाल के ला रहा हो उसको, and dug out carelessly, और ऐसे उसको निकाला गया हो, उसको dug out किया गया हो, जैसे कि बड़े carelessly कि क्योंकि क्यों हुआ था, so as to have been unnecessarily damaged in the process, क्योंकि ऐसे लगा कि जैसे जबदरस्ती में उसको damage किया गया हो, मतलब कि unnecessarily मतलब नहीं भी बचाया जा सकता था, मगर उसको निकालते वे, ऐसे निकाला गया है, जो damage हो गई, my own idea on first catching sight of the object, जैसे हम किसी चीज़ को देखते हैं, तो हम कहते हैं कि first sight, तो उसको मतलब जो तभी हमारे दिमाब में उस चीज़ की क्या बन जाती है, एक image बन जाती है, कि हमने कोई चीज़ को देखा पहले बार, और एक दम या तो अच्छी image बनेगी या उसके बारे में negative बनेगी, तो my own idea on first catching sight of the object, जैसे उस object को देखा, अब बोट नहीं कह रहे हैं, उसको object कह रहे हैं, क्योंकि उनको बोट लगी नहीं दी है, was that it was a Roman relic of some sort, ऐसे लगा, जैसे वो कहा है, Roman relic कहा है, Roman relic मतलब कि Romans के जो बहुत पुराने समान हुआ करते थे, उनको relic कहते हैं, तो जैसे relic of what I do not know, possibly of a coffin, उसको तो ऐसे लगा कि कुई पुराना coffin है, the neighborhood of the upper thames is rich in Roman relics, क्योंकि जहां से originate होती है, आउस जगे पे से जो है, वहाँ पर Roman relics बहुत जादा है, मतलब Romans के पुराने समान बहुत जादा है, and my surmise seemed to me a very probable one, और जो वो conclude करता है, मतलब कि वही, कि सरम Diese का मतलब, यहां तो हम कीजी बात को क्या करते हैं, जब conclude करते है, result निकालते हैं किसी बात का, बिना उसके मतलब कोई से proof कि, हम कहते कि बस ये बात है, हमारे पास proof न हो, और हम कहते हैं कि ये बात है, तो उसको कहते हैं सरम ICE, सरम ICE seems to me a very probable one, अब उसने अपना conclusion निकाल लिया writer नहीं but our serious young man अब देखो जो उनका एक और आदमी था जो उनमें serious था तो वो कहता है who is a bit of a geologist वो थोड़ा बहुत क्या है geologist है who put my Roman relic theory तो वो pood का मतलब dismiss कर देता है कहता है reject कर देता है कहता है नहीं Roman relic theory को reject कर देता है कि नहीं यह चीज नहीं है क्या है यह and said it was clear to the meanest intellect और यह जो है किसी भी intellect इंसान को clear है क्या clear है in which category he seemed to be grieved grieved नहीं दुखी होता है जस category के लिए दुखी होता था that he could not consciously include mind कि वो जो है अपने consciously जो है उस बात को नहीं वो कर पा रहा है include नहीं कर पा रहा है मान नहीं पा रहा है क्या that I think the boy had found कि जो चीज लड़का लेके आया है was the fossil of a whale तो वो कहता है यह क्या है fossil है किसका धांचा है skeleton है किसका एक whale का and he pointed out to us various evidences और वो बहुत आरे evidences बताते हैं proving that it must have belong to the pre-glacial period और कहते हैं कि यह किसको belong करते है pre-glacial period को belong करते है यह whale का क्या है skeleton है तो यहां पर क्या है various evidence है और वो प्रूफ के साथ उन्होंने कहा to settle the dispute आप देको dispute क्या है यह है कि यह boat है कि fossil मतलब कि whale का skeleton है क्योंकि वो तो कह रहे थे कि यह boat नहीं है मतलब राइटर कह रहे है मतलब कि क्या है यह एक क्या रहा फॉसल है उसका whale का तो दूसरा कह रहा है यह रोमन रालिक सा राइटर कहता है तो यह dispute चल रहा है to settle that dispute we appeal to the boy हमने boy को क्या का appeal कि कि we told him not to be afraid कि अप्रेट मत अडरो मत बट तो स्पीक अप्रेटर प्लें टूथ वस इट फॉसल अप्री अडमाइट विर्ल और वस इन अर्ली रोमन कॉफल अब दूसेटल दा dispute dispute तो यह है कि जो राइटर है कि यह जो है वो है पहले वाली चीज कहते है रोमन रालिक है और दूसरा वाला कह रहा है कि यह क्या है वेल का स्कालेटन है तो बॉइ दूसेटल बॉइ सेटल वाली अप्र वो लड़का तो फिर भी अकड़ा आवा है कह रहे है यह तो प्राइट अप्र थेम सी है पहले तो हमें लगा यह मजाख वाला जवाब है ऐसी मजाख में बोड़ रहा है और किसी ने इसको दो पैंस दे दिये उसकी रेडी वेट मतलब एक वादम हाजर जवाबी के लिए बट वेन ही परसिसेट इन कीपिंग अपता जोक मगर वो जब यही बात जोक को परसिस्ट करता रहा मतलब एक ही बात कहता रहा अज वी थोट तू लॉँग वी गॉट वेक्स्ट विद है अब देखो जब वो बार बार को इसी बात को अपनी फिक्स होके बैढ़ गया तो उनको क्या लगा वेक्स्ट का मतलब प्रॉब्लमाटिक अब वो जो है वी गॉट वेक्स्ट विद है मतलब भी हमें अब उसके साथ प्रॉब्लम होने लगे क्योंकि वो हम उनकी बात जो है लड़का जो उनकी बात नहीं सुन रहा था कम कम माई लैड अब वो कहता है said our captain sharp अब इनका जो captain है, writer का तो हो कहता है, come, come, इधर आओ don't let us have any nonsense, हमें कुछ nonsense नहीं चाहिए, you take your mother's washing tub home again and bring us a boat, आओ वो तो कह रहे है कि यह क्या है washing machine है, उसकी मा की पुरानी और वो कहते हैं, इसको लेकर जो washing machine को and bring us a boat, और एक boat लेकर आओ the boat builder himself come up then a boat builder खुदिया आगया, जिसने बनाई है and assured us on his word as a practical man that the thing really was in fact the boat अब वो भी कहने लगा, जो boat builder है कि यह तो क्या है सच मुच में, boat ही है double scaling skill selected to take us on our trip down the river, यह हमें जो है नीचे ले जाएगे उपर ले जाएगे, sorry we grumbled a good deal अब हमने ग्रंबल किया लडाई जगडा जैसे जो होता है, इस सरह से करा, मैंने बहाईस भाजी की we thought he might at least to have had it white washed or tarred, अब हमने का कि कम से का मगई इसको white wash paint तो कर देना चाहिए और tarred, tarred का मतलब उसके अब चार्कूल की जाएगे, चार्कूल लगाना तार का मतलब है, तार्कूल, तार्कूल से बना है, यह वो tarred, मतलब की चार्कूल लगाना चीएग, तो कोईले वाली जो होती है He even seemed offended at our remarks, अब वो उसको ऐसे लगा, बुरा लगा, मारी रिमार्क्स पे He said, he had picked us about the best boat in all the stocks, and the thought, any thought he might have been more grateful He said, the pride of the themes had been in use just as it now stood, or rather as it now hung together He said, the pride of the themes had been in use just as it now stood, यह तो कई सालों से ऐसे ही use हो रही है यसी खड़ी है, for the last 40 years, 40 साल से, to his knowledge, and nobody had complained of it before, and he did not see why we should the first to begin और उसने को किसी ने भी आसक इसके बारे में complain नहीं की है, और हम पहले थे जो complain कर रहे थे We argued no more, अब हमें समझ में आगा है कि इसको इसाल आर्गू करना बेकार है We fasted the so-called boat together, fasting का मतला उसकी रसी खोल देना, और बोर्ड को ले जाना, with some pieces of string, got a bit of wallpaper, थोड़ा सा वाल पेपर लिया, and pasted over the shabier places, जहां जाना गंदी लग रही थी वहाँ पर, वो वाल पेपर चिपका दिया We said our prayers, अब prayers करें, prayers इसले करें, कि उनको डर था कि भाई यह तूटी भी है कहीं और तूटा रस्ते में हम आयों हमें डूबना जाहें, and stepped on the boat, और भगवान का नाम लेकर हम बोर्ड के पर चड़ गए, they charge us 35 shillings, अब उसका किनायद को कितना ले लिया, उनोंने 35 shillings ले लिय Loan मतला है कि अगर यह तूटाट जाहे तो इतर से लोन हो गया, Ram 9 मतला है वही बोर्ड को काया, तूटी-कूटी से जो तुकडा है, for 6 days, 6 दिन के लिए, and we could have bought the thing out and out for 4 and 6 pence at any sale of driftwood around the coast, वह कह रहे हैं, यह तो हमें खरीदी लेती, इसको ऐसी चीज़ को, जो हमें 4 and 6 pence की म subscribe to my channel, please subscribe my channel, if a boat is called the pride of the themes, it is expected that a boat will be a boat of an exquisite quality, क्योंकि अगर कोई चीज़ प्राउड का फिल करते हैं, जब हमें बहुत जादा attractive हो, beautiful हो, या बहुत जादा क्या हो, मतला कोई उसमें strength हो, या कोई चीज़ ऐलग सी quality हो, जिसके लिए हम कोई क्या करते हैं, फिल करते हैं, प्र सुन्दर हो, अगर वो बोत होती, इस तरह से आएगा, beautiful यह ऐलिक हैं, और सब जो हैं, नेगतिवस में, आगे धने नेम दिए, प्राइप देन वा सब्राइन करते हैं, लिए प्राई जादा जो हैं, जादा आदा प।रो एक्स आरग सेल फॉटे बहाएं, परे प्रॉटे it looked that it must have belonged to the pre-glacial period. Comment on the author's reference to the boat in paragraph 3. Author calls the boat as an antediluvian chunk of wood because antediluvian means old-fashioned or ancient and the boat appeared to him as very old or ancient piece of wood. Any problem, you can ask me in the comment box. Next, to the author and his companion, the pride of the Thames could be anything except a boat. According to the author, the pride of the Thames could be anything except a boat because it looked to author as a Roman relic of some sort, relic possibly of a coffin, and to his companion it appeared as the fossil of a whale. Next, to settle the dispute, the dispute here is that according to the boy it was boat, but according to the author and his companion, it was a coffin or the fossil of a whale. Next, in which category, you can also see the dispute between narrator and his companion. The dispute was between narrator and his companion that he called it, he said that he was a fossil and he called it a Roman relic. But the dispute was between the two and his companion. In which category he seemed to be grieved that he could not consciously include our people who were experts of fossil studies. This means that the fossil studies were grieved. Select the option, rejected, rejected. Next, the boat builder expected the narrator and his friends to be grateful to him because he believed that he had picked out the best boat for them out of his stock. Last, 10th, 10th answer is what is he? 10th, they realized it was no use arguing with the boat owner. इसका आएगा हमारा D1 option, 12th का आएगा हमारा ये सीवल option. Next है हमारा 13th वाला जिसमें आएगा एग्जरेशन. एग्जरेशन का मतलब बढ़ा चड़ा कर बोलना, वो अपनी बोर्ट तो उसकी बेकार सी थी, कुछ नहीं था, तो उसको एग्जरेट करके बता रहा है, अब ये जो ये भी एग्जरेट कर रहे है, उसको इसका आएग्जरेशन बता रहे हैं, बिल्कुल ही बेकार बता रहे हैं, तो ये दोनों इसमें क्या है एग्जरेशन है, उसके बाद है possible priest का, यहां पर assured, क्योंकि हमें क्या बताना है, इसका synonym बताना है, तो थेंक यू, थेंक यू फोर वाचिंग मैं वीडियो,